नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका trick VK Raja channel में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं BSF head constable R O R M two thousand twenty two. Video काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है उन बच्चों के लिए जिन बच्चों ने यहाँ पर BSF head constable R O R M का एग्जाम दिया हुआ है और जो काफ़ी डाउट्स में बैठे हैं कि डिपार्टमेंटल यहाँ पर पच्चीस परसेंट जो है फ्रेंड्स उनके द्वारा भरी जाएगी, ESM के द्वारा यहाँ पर दस परसेंट, सी ए के द्वारा पाँच परसेंट। तो फ्रेंड्स क्या ये पोस्ट तेरह सौ बारह है? तो हम कहते हैं नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपके द्वारा सभी पद भरे जा सकेंगे या फिर नहीं भरे जा सकेंगे, वीडियो में सारी क्लियरिटी देने वाले हैं विद प्रूफ के साथ, ठीक है। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो बनते हैं, प्लस आज हमसे जुड़ जाना है। तो फ्रेंड्स देख लीजिए कि आपके पद है कितने, ठीक है। तो फ्रेंड्स ऑप्शनल नोटिफिकेशन के according हम आपको बता देते हैं कि आपकी वैकेंसी कितनी है। तो फ्रेंड्स बड़े ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बोला गया है क्या पिछहत्तर परसेंट कोटा अंगेज डायरेक्ट एंट्री। तो फ्रेंड्स आपके द्वारा पिछहत्तर परसेंट जो वैकेंसी भरी जानी है वो डायरेक्ट ओपन के द्वारा भरी जानी है और पच्चीस percent quota departmental BSF service personnel, ठीक है। तो फ्रेंड्स नोटिफिकेशन को बड़े ध्यानपूर्वक आपको देखना है। तो आरओ के लिए देख लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पर दस percent E S M ex serviceman, ठीक है, यानी कि सत्तर वैकेंसी यहाँ पर टोटल कैटेगरी के according है, पाँच परसेंट सी ए के द्वारा। तो कहने का मतलब थर्टी सेवन यहाँ पर वैकेंसी है। और फ्रेंड्स रिमेनिंग वैकेंसी जो हमारी ओपन कैटेगरी के द्वारा भरी जाएगी वो टोटल छः सौ उनतीस और पच्चीस percent quota BSF service serving personnel के द्वारा दो सौ छियालीस। तो कहने का मतलब टोटल वैकेंसी हमारे नौ सौ बयासी है, लेकिन ये वास्तव में नौ सौ बयासी वैकेंसी नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देख लीजिए कि हमारी ये दस परसेंट एक्स सर्विसमैन की और पच्चीस परसेंट जो कोटा हमारा बीएसएफ सर्विस पर्सनल के लिए है, ये भी आप में जुड़ेंगे या फिर नहीं जुड़ेंगे, डाउट्स ये बनता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम आपको क्लियर कर देते हैं कि ये जुड़ेंगे या फिर नहीं जुड़ेंगे, ऐसे ही आरओ में है और ऐसे ही आरएम में है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये आपने देख लिया होगा। अब आपको हम नोटिफिकेशन के according ही बताने की कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख लीजिए, सबसे पहले आपको देखना है सी वाला पॉइंट, ठीक है। Vacancy reserved for departmental candidate BSF service personnel shall be filled from open requirement within the respective quota if suitable departmental candidate are not available. यदि डिपार्टमेंटल कैंडिडेट अवेलेबल नहीं होता है तो फ्रेंड्स ये वैकेंसी हमारी ओपन रिक्वायरमेंट के द्वारा भरी जा सकेगी। कौन सी वाली? डिपार्टमेंटल वाली वैकेंसी, ठीक है। तो फ्रेंड्स जहां पर पच्चीस परसेंट जो हमारी डिपार्टमेंटल है ये हमारी ओपन रिक्वायरमेंट के द्वारा ही भरी जाएगी यदि बच्चे वहां पर डिपार्टमेंटल वाले नहीं मिलते। तो फ्रेंड्स ये टेंशन आपको छोड़ देनी है कि हमारी टोटल वैकेंसी कितनी है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यदि वहां पर बच्चे डिपार्टमेंटल वाले नहीं मिलते हैं तो फ्रेंड्स पच्चीस परसेंट कोटा भी जनरल में ही काउंट हो जाए, कहने का मतलब ओपन रिक्वायरमेंट के द्वारा ही भरा जा सकेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये डाउट आपका क्लियर हो चुका है। अब देखते हैं दस परसेंट एक्स सर्विस मैन वाला, ठीक है। तो फ्रेंड्स एफ वाला पॉइंट देख लीजिए।
दस percent of the vacancy are reserve for ex serviceman. In case vacancy reserve for the ex serviceman remain unfilled due to non availability of eligible qualified candidate, the same shall be filled by the candidate of open category within the respective quota. तो फ्रेंड्स यदि वहाँ पर एक्स सर्विसमैन की 10% जो हमारी वैकेंसी है वो पूर्ण रूप से नहीं भरती, यानी कि कुछ पद खाली रह जाते हैं, तो वहाँ पर भी ओपन कैटेगरी के द्वारा फाइट होने वाली है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये डाउट आपके क्लियर हो चुके हैं कि हमारे जो एक्स सर्विसमैन हैं और जो हमारा डिपार्टमेंटल सर्विंग पर्सनल के लिए है फ्रेंड्स 25%, तो इनमें भी आप फाइट कर सकते हो यदि वहाँ पर वैकेंसी पूर्ण रूप से नहीं भरी जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर देख लीजिए जो हमारा ये पोर्शन है सीए वाला, तो फ्रेंड्स 5% जो सीए वाली पोस्ट हैं इसमें आप फाइट नहीं कर सकते, ये सीए के द्वारा ही भरी जा सकेगी। तो कहने का मतलब 10% ESM एक्स सर्विसमैन और यहाँ पर 25% बीएसएफ सर्विंग पर्सनल वाली जो वैकेंसी है इसमें आप फाइट कर सकते हो यदि वहाँ पर बच्चे नहीं मिलते हैं। कहने का मतलब पद खाली रह जाते हैं तो उसमें आप फाइट कर सकोगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स टोटल पोस्ट के लिए आप टेंशन नहीं लेना है। ठीक है, कहने का मतलब यहाँ पर 37 और 13, तो कहने का मतलब 50 वैकेंसी आप मान सकते हो कि इसमें आप फाइट नहीं कर सकते, अन्यथा सारी वैकेंसी में फाइट कर सकते हो यदि बच्चे वहां पर नहीं मिलते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये थी कुछ जानकारी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक तो बनते, प्लस आज हमसे जुड़ जाना है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं लेटेस्ट वीडियो, तब तक जय हिंद जय भारत।